नमस्कार दोस्तों, मैं राजीव आप सभी के सामने एक बार फिर से उपस्थित हूँ 30 मिनट की क्लास को लेकर लाइब्रेरी साइंस की। इसमें हम लोग जो है जो भी क्वेश्चंस होंगे 30 मिनट में उसे कवर करने की कोशिश करेंगे। साथ ही साथ इसके एडिशनल इन्फॉर्मेशन को भी आपको जो है प्रोवाइड करने की पूरी कोशिश रहेगी। तो चैनल पे ज़रूर शुरू से लेकर लास्ट तक देखिएगा वीडियोस को, आपको किसी भी एग्जाम के लिए ये जो है इम्पोर्टेंट्स रहेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज के इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस को। तो हमारे जो है 1560 क्वेश्चंस जो है कंप्लीट हो चुके हैं। आज हम उसके आगे के क्वेश्चंस को देखेंगे 1561 से। थोड़ा सा जूम कर लिया जाए तो हमारा पहला प्रश्न आज का है कि अपुपा यानी कि U P U P A अपुपा पद्धति किस प्रक्रिया से संबंधित है? अपुपा पद्धति जो है किस प्रक्रिया से संबंधित है? तो ये जो है वर्गीकरण से रिलेटिव है। आगे के प्रश्न देखते हैं। आ, आप, आपको बताया ही हूँ मैं कि अपुपा पद्धति जो है ये रंगनाथन महोदय के द्वारा जो है आ, दिया गया है। आगे देखते हैं। अगला प्रश्न हमारा है कि क्लासिफिकेशन शब्द की उत्पत्ति लैटिन भाषा के निम्न शब्द से हुई है। तो ये क्लासिस से हुई है, क्लासिस से हुई है, ऑप्शन ए। अगला प्रश्न है, रंगनाथन के अनुसार किस मूलभूत श्रेणी की पहचान जो है करना कठिन है? किसकी पहचान करना कठिन है? तो रंगनाथन महोदय के द्वारा जो है पांच मूलभूत श्रेणियां जो है दी गई थी, P M E S T, ठीक है, personality, matter, energy, space, time, ठीक है। पी के लिए कॉमा का प्रयोग किया गया है, मैटर के लिए सेमी कॉमा का प्रयोग किया गया है, आपसे पहचान कुछ भी पूछ सकता है, पहचान भी। और एनर्जी के लिए जो है कोलन का प्रयोग किया गया है, और स्पेस के लिए जो है एक डॉट का प्रयोग किया गया है, और टाइम के लिए जो है एकल इन्वर्टेड कॉमा का प्रयोग किया गया है, ठीक है। और इसमें सबसे कठिन जो है पर्सनालिटी यानी कि व्यक्तित्व पक्ष की पहचान करना सबसे कठिन होता है। व्यक्तित्व मूलभूत श्रेणियों की पहचान सर्वाधिक कठिन होती है। इसकी पहचान के लिए डॉक्टर रंगनाथन द्वारा अवशेष का सिद्धांत, ठीक है, यानी कि मेथड ऑफ रिसिड्यू का प्रतिपादन जो है किया था। इसमें कहा गया है कि पांच मूलभूत श्रेणियों में से क्रमशः स्थान सॉरी समय, स्थान, ऊर्जा एवं पदार्थ की पहचान करने के बाद जो बच जाता है वह जो है व्यक्तित्व व्यक्तित्व के अंतर्गत आएगा। बात समझे आप।
यानी कि चार, चार का प्रयोग करने के बाद जो आएगा वो पर्सनालिटी में आ जाएगा, यानी कि इनका प्रयोग करने के बाद। और पी के लिए आप किसका प्रयोग करेंगे तो कॉमा का प्रयोग किया जाएगा। आगे देखते हैं, यहाँ नीचे हमने जो है मेंशन भी कर दिया है, आप इसे वीडियो को रोक के देख सकते हैं। थोड़ा सा छोटा कर दें ताकि आप पढ़ पाएँ। देखिए यहाँ लिखा हुआ है ना कि आ, समय, स्थान, ऊर्जा एवं पदार्थ की पहचान करने के बाद जो शेष बचे वह मूलभूत व्यक्तित्व के अंतर्गत आएगा। तो इस चीज़ का आप ध्यान रखिए। आगे देखते हैं, अगला प्रश्न हमारा है कि आ, कोलन वर्गीकरण जो छठा संस्करण है में दी गई मुख्य वर्ग जूलॉजी के अंक की पहचान कीजिए। जूलॉजी की अंक की पहचान करना है। तो मुख्य वर्ग जो है इसमें जे यानी कि एग्रीकल्चर, ठीक है, और के जो है जूलॉजी है, एल जो है मेडिसिन है, एम जो है यूजफुल आर्ट्स है। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन बी के होगा। यहाँ पे हमने मेंशन कर दिया है। देखिए जूलॉजी जो है या मुख्य वर्ग को जो है प्राणी शास्त्र भी कहते हैं, क्योंकि उसके अंतर्गत जल, थल व नभ पर रहने वाले समस्त जीव जंतु, पशु पक्षियों तथा कीड़े मकोड़े आदि का अध्ययन किया जाता है। इस मुख्य वर्ग के अंतर्गत जीव जगत की समस्याओं का भी अध्ययन किया जाता है। आगे देखते हैं, अगला प्रश्न हमारा है कि किस वर्गीकरण पद्धति में शून्य केवल सूचकांक है। शून्य जो है सूचकांक है, तो डीडीसी में है। आगे देखते हैं, अगला प्रश्न हमारा है कि सीसी है, सीसी जो है क्या है? तो ये एनालिटिक सिंथेटिक क्लासिफिकेशन से रिलेटिव है, ऑप्शन सी। और सीसी के बारे में जो है जे मिल्स ने कहा था। जे मिल्स के अनुसार जो है कि विषय का जो है पहले पक्षों के विष पक्षों में जो है विश्लेषण कर लिया जाता है तथा इसके पश्चात संश्लेषण द्वारा वर्गांकों का निर्माण किया जाएगा। ठीक है, इस वर्गीकरण पद्धति में जो है संयुक्त विषय को सर्वप्रथम वैचारिक स्तर पर पक्षों के विश्लेषित किया जाता है। इसके बाद शाब्दिक रूप पर रूपांतरित कर एवं अंकन स्तर पर एक दूसरे से विभिन्न योजक चिन्हों की सहायता से जोड़ दिए जाते हैं। अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न हमारा कह रहा है कि द्विबिंदु वर्गीकरण पद्धति के प्रथम संस्करण में कितने योजक चिन्हों का प्रयोग किया जाता है? कितने योजक चिन्हों का प्रयोग किया जाता है द्विबिंदु वर्गीकरण में, यानी कि कोलन क्लासिफिकेशन में? तो इसमें जो है एक ही योजक चिन्ह का प्रयोग किया जाता है और वह है कोलन, यानी कि दो बिंदु जो है ऊपर नीचे होती है, तो ऑप्शन इसका डी हो जाएगा। आगे देखते हैं। अगला प्रश्न हमारा कह रहा है कि कोलन वर्गीकरण में किस प्रकार के अंकन का प्रयोग किया जाता है? तो इसमें जो है मिश्रित अंकन का प्रयोग किया जाता है कि उसकी जो है इसमें जीरो से लेके नौ तक, ए से लेके जेड तक, अल्फ़ाबेट ए से लेके जेड तक का प्रयोग किया जाता है। अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न हमारा कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा विषय डीडीसी 19वें संस्करण में अंकन 370 के द्वारा प्रस्तुत किया गया है? 370 के द्वारा जो है प्रस्तुत किया गया है, तो एजुकेशन को ऑप्शन डी, क्योंकि जो है फर्स्ट समरी में जो 300 है वो 300 आपका जो है सोशल साइंस से रिलेटिव है, तो शिक्षा भी जो है समाज से रिलेटिव है, तो ये 300 के अंतर्गत आएगा। ठीक है, आगे देखते हैं अगले प्रश्न को। अगला प्रश्न हमारा कह रहा है कि डीडीसी की द्वितीय सारणी संबंधित है। द्वितीय सारणी जो है किससे संबंधित है? तो ये जो है भौगोलिक क्षेत्र से रिलेटिव है, ऑप्शन डी इसका, क्योंकि मैंने आपको बताया ही था कि टी वन जो है स्टैंडर्ड ऑफ इंडिविजुअल लिटरेचर से है, दूसरा एरिया से है, तीसरा sub division of individual literature से है, चौथा जो है sub division of individual language से है, और पांचवा जो है रिकाल अर्थ जो है नेशनल ग्रुप से है, छठा जो है लैंग्वेज से है, सातवां जो है पर्सनल से है, पर्सन से है, सॉरी। अगला प्रश्न हमारा कह रहा है कि अगला प्रश्न कह रहा है कि जेड फोर्टी जे फाइव जो है फोर्ट एंड क्राइम के मध्य रिलेशन उदाहरण है।
तो ये जो है इंट्राफेसिट फेस रिलेशन के उदाहरण है ऑप्शन बी, क्योंकि देखिए पहले इसमें जो <clears throat> परिसूत्र बनेगा जेड, ठीक है, जेड जो है ये आप थोड़ा सा ये मोबाइल में दिक्कत होती ही है, पी फिर टू, मैं कॉलम में नहीं, ब्रैकेट में नहीं लिख रहा हूँ, आप समझ जाइएगा, पी टू, पी थ्री और पी फोर, ठीक है। तो इसमें दिया हुआ है कि जेड फोर्टी जे फाइव, फाइव दिया हुआ है। तो जेड जो है ये कानून से रिलेटिव है, फोर्टी जो है टोर से रिलेटिव है, जे जो है इंट्राफेसेड रिलेशन से है, यानी कि रिलेशन टाइप ऑफ जनरल से है, और फाइव जो है क्राइम से है, यानी कि इंट्राफेसेड जनरल रिलेशन इस प्रकार के संबंधों के बीच जो है किसी प्रकार के झुकाव, न तुलना, न ही अंतर आ, का ही जो है प्रभाव का बोध हो, वहाँ पर क होता है। यह संबंध एक मुख्य वर्ग के एक ही पक्ष के दो समान एकलों एकलों के जो है बीच होना चाहिए। इसका संयोजक ओ जे है, ठीक है, इसका संयोजक जो है ओ जे है, जो यहाँ पे मेंशन किया गया है। आगे देखते हैं, अगला प्रश्न हमारा कह रहा है कि C I P, C I P, C I P कार्यक्रम किस वर्ष प्रारंभ किया गया? सी आई पी का पूरा नाम है कैटलॉगिंग इन पब्लिकेशन, ये भी आपको ध्यान रखिए। तो कैटलॉगिंग इन पब्लिकेशन का जो है प्रारंभ जो है उन्नीस सौ पचास में किया गया था और ये प्रोग्राम यूनाइटेड किंगडम और आयरलैंड में प्रकाशन से पहले नई आने वाली पुस्तकों की रिकॉर्ड जो है प्रदान करता है और ब्रिटिश राष्ट्रीय ग्रंथ सूची में शामिल है। सीआईपी जो है कार्यक्रम प्रकाशकों और पुस्तकालय पुस्तकालयों की सेवा जो है करता है। प्रकाशकों के लिए कार्यक्रम पुस्तकालय पुस्तक खरीदने के लिए बाजार के लिए एक पुल के रूप में कार्य करता है। पुस्तकालयों के यह एक जो है सचेत यानी कि अलर्टिंग सेवा है जो उन्हें अपने उपयोगकर्ताओं समुदायों के बीच रुचि के शीर्षक की इन आइडेंटिफिकेशन के रूप में कार्य करती है। अगला प्रश्न हमारा है कि कोलन क्लासिफिक सॉरी हाँ कोलन क्लासिफिकेशन यानी कि द्विबिंदु वर्गीकरण पद्धति में कितने अंकों का प्रयोग किया जाता है? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है।
कितने अंकनों का जो है प्रयोग किया जाता है। वीडियो को यहाँ पे मैं रोकूंगा, आपको इसे पूरी तरीके से समझाऊंगा, तब आपके समझ में ये चीज़ आएगा, तब इसके उत्तर आप समझ पाएंगे कि कितने अंकनों का प्रयोग किया जाता है। देखिए, सबसे पहले तो रोमन कैपिटल अक्षर जो है कितने हमारे पास हैं, ए से लेके जेड तक 26 हैं भाई, 26 हैं। स्मॉल में, स्मॉल रोमन जो है उसमें भी 26 होते हैं, उसमें भी 26 अक्षर होते हैं। लेकिन, लेकिन ध्यान दीजिए, यहाँ पे ध्यान देने वाली बात है ए टू जेड, ठीक है, इसमें भी 26 होते हैं, लेकिन, लेकिन यहाँ पे आपको ध्यान रखना है I L L O को छोड़कर होते हैं, यानी कि कुल कितने हो गए 23, ठीक है, 23 अक्षर। और इंडो अरे, अरेबियन नंबर जो है कौन कौन से हैं, 1 से लेके 9 तक, यानी कि 9 अक्षर, ठीक है। और ग्रीक अक्षर, ग्रीक अक्षर क्या होता है भाई, तो इस तरीके से आपने देखा होगा कि मिस्र के पिरामिड वगैरह जो है इस तरीके से जो है बनते हैं। और योजक चिन्ह जो है कुल कितने हैं, 12। योजक चिन्ह जो है कुल कितने हैं, 12, और एक जो है ये हो गया, ठीक है। यहाँ पे जो है लिख दे रहा हूँ मैं, 26 हो गया, 23 हो गया, 9 हो गया, 1 हो गया और 12 हो गया, ठीक है। और आप जो है योजक चिन्ह कौन कौन से होते हैं तो कहिए तो ये भी आपको मैं अभी बता दे रहा हूँ। तो टोटल जो है आप काउंट करेंगे तो 71 हो जाएगा, 71 हो जाएगा। योजक चिन्ह जो है आप अगर समझना चाहें तो समझिए, पहले 0 हो गया, फिर जो है आपका हाइफन हो गया, फिर ब्रैकेट हो गया, फिर कॉमा हो गया, फिर सेमी कॉमा हो गया, इस तरीके से कोलन हो गया, फिर डॉट हो गया, फिर सिंगल इन्वर्टेड कामा हो गया, ठीक है। या इस तरीके से जो है भविष्य, भूत, ये सारी चीज़ जो है किसके अंतर्गत आते हैं, योजक चिन्ह के अंतर्गत आते हैं। तो इसका राइट आंसर जो है ऑप्शन बी होगा। अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न हमारा कह रहा है कि डीवी दशमलव वर्गीकरण के 23वें मुद्रित संस्करण का प्रकाशन किस वर्ष हुआ था? तो भाई 2011 में हुआ था, इसमें कोई बड़ी चीज़ है नहीं। और बाईसवें, बाईसवें और तेईसवें संस्करण में टेबल की संख्या 6 थी, ठीक है, टेबल की संख्या 6 थी। और 20 से लेकर 23 तक खंडों में, चार खंडों में प्रकाशन हुआ था। 20 से लेकर 23 तक जो प्रकाशन हुआ था वो 4 खंडों में हुआ था।
आगे देखते हैं, अगला प्रश्न हमारा कह रहा है कि ग्रेट ब्रिटेन द्वारा केन्यान समिति का गठन निम्नलिखित में से किस प्रकार के पुस्तकालयों के विकास हेतु किया गया? केन्यान समिति की बात हो रही है, तो ये जो है विशिष्ट पुस्तकालयों के लिए जो है किया गया था। ठीक है, केन्यान समिति जो है आ, का गठन उन्नीस सौ चौबीस, उन्नीस सौ चौबीस में आ, किया गया था। सर फ्रेडरिक केनियन के द्वारा किया गया था। इनका पूरा नाम था सर फ्रेडरिक केनियन द्वारा ब्रिटेन में किया गया था। समिति द्वारा रिपोर्ट में कहा गया था कि सार्वजनिक पुस्तकालय देश की समृद्धि में महत्वपूर्ण साधन है तथा समाज को सभ्यता तथा शिक्षा की प्रगति के लिए आवश्यक है। ऐसे पुस्तकालय मनुष्य को उसके जीवन संघर्ष के में जो है वृद्धि में सहायक सिद्ध होंगे। विशिष्ट पुस्तकालयों से तात्पर्य है कि जिस पुस्तकालय के पाठक तथा संग्रह दोनों विशेष प्रकार के हों, वे स्पेशल लाइब्रेरी के अंतर्गत आते हैं। फॉर एग्जाम्पल योजना आयोग, अर्थशास्त्र विभाग, लोकसभा पुस्तकालय, नेशनल फिजिकल लेबोरेटरी लाइब्रेरी, व्यावसायिक पुस्तकालय, औद्योगिक पुस्तकालय, यानी कि औद्योगिक में आपका इस्पात, तांबा, अभ्रक, तेल इत्यादि आ जाएंगे। अस्पताल पुस्तकालय आदि जो है स्पेशल लाइब्रेरी के श्रेणी के अंतर्गत आते हैं। आप समझ गए होंगे। आगे देखते हैं, अगला प्रश्न हमारा कह रहा है कि निम्नलिखित में से उद्भव का सही क्रम में कौन सा है? सही क्रम में कौन सा है? तो सबसे पहले तो आप कुछ ना करिए, आप डीडीसी को ही देख लीजिए। तो डीडीसी जो है अठारह सौ छिहत्तर है, अठारह सौ छिहत्तर है, तो डीडीसी दो में दिखाई दे रहा है, तो इसको तो आप काट ही दीजिए और इनको भी काट दीजिए, डीडीसी हो गया। और डीडीसी के बाद जो है यूडीसी जो है एट्टी नाइन्टी फाइव में आया था, यानी कि यूनिवर्सल डेसिमल क्लासिफिकेशन आया था। सीसी जो है नाइन्टी थ्री में आया था, नाइन्टी थ्री में आया था। तो इस हिसाब से देखिए किस में है, तो राइट आंसर ऑप्शन डी में है। सबसे लास्ट में जो है तैंतीस है। अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न हमारा कह रहा है कि डीडीसी में तालिका पाँच निम्नलिखित में से किसके लिए दी गई है? तालिका पाँच जो है किसके लिए दी गई है? तो तालिका पाँच आपका जो है प्रजाति व राष्ट्रीय समूह के लिए दी गई है, ऑप्शन ए। आगे देखते हैं, अगला प्रश्न है कि डीडीसी 19वां संस्करण में कितने मुख्य वर्ग हैं? मुख्य वर्ग कितने हैं? तो मुख्य वर्ग तो 10 हैं, 0 से 9, नौ सौ तक, ठीक है। ट्रिपल जीरो जो है ये जनरलिया से है, 100 जो है ये दर्शन और रिलेटिव सब्जेक्ट से है, 200 जो है धर्म से है, 300 जो है समाज से है, 400 भाषा से है, 500 प्योर विज्ञान से है, 600 जो है प्रौद्योगिकी से है, 700 कला से है, 800 साहित्य से है, 900 सामान्य भूगोल और इतिहास से है। अगला प्रश्न हमारा कह रहा है कि सीसी में व्यक्तित्व पक्ष के लिए किस योजक चिन्ह का प्रयोग किया जाता है? किस योजक चिन्ह का प्रयोग किया जाता है? व्यक्तित्व यानी कि पर्सनालिटी की बात यहाँ पे हो रही है, तो कॉमा का प्रयोग किया जाता है, ऑप्शन ए। अगला प्रश्न हमारा है कि इसके अनुसार वर्गांक एक पुस्तक का विशेष विषय का क्रमिक अंक में कृत्रिम भाषा में अनुवाद है। तो एस आर रंगनाथन महोदय का ये स्टेटमेंट्स है। ग्रंथ के क्रमांक संख्या का वह भाग जो किसी ग्रंथ के विषय को कृत्रिम भाषा में व्यक्त करता है वह वर्गांक कहलाता है। डॉक्टर, डॉक्टर रंगनाथन के अनुसार जो है एक ग्रंथ का वर्गांक उसके विशिष्ट विषय के नाम का क्रमदर्शक अंकों का कृत्रिम भाषा में अनुवाद होता है। इसका तात्पर्य यह है कि किसी ग्रंथ के विशिष्ट विषय को सुनिश्चित करना होगा। एक ग्रंथ का विशिष्ट विषय ज्ञान का वह भाग है जिसका विस्तार एवं घनता विचार वस्तु के समानांतर होता है। अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न हमारा कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सी वर्गीकरण पद्धति पूर्ण रूप से गुणात्मक है? गुणात्मक है तो library of Congress, option A इसका राइट आंसर होगा। यानी कि शुद्ध परिगणनात्मक पद्धति इस प्रकार की क्लासिफिकेशन में जो है एक ही अनुसूची में भूत, वर्तमान और भविष्य के संभावित विषयों को जो है शामिल कर लिया जाता है। इसमें जो है उदाहरण के तौर पे library of Congress Reader's international classification को आप रख सकते हैं, ठीक है। इसमें जो है लाइब्रेरी ऑफ कांग्रेस और राइडर्स जो है अगर ये रहता शायद पीछे की वीडियोस में जो है मैंने आपको बताया भी है कि राइडर्स कहीं पर पूछा गया था ये क्वेश्चन, तो उसमें जो है दो आंसर थे उसके। आगे देखते हैं, अगला प्रश्न हमारा है कि डीडीसी 19वें संस्करण के संपादक जो है कौन है? डीडीसी के 19वें संस्करण के संपादक कौन है? तो बेंजामिन कस्टर हैं, ऑप्शन सी बेंजामिन कस्टर। आगे देखते हैं, और डीडीसी का 19वां संस्करण जो है 1979 में आया था। अगर ईयर पूछ दे आपसे तो 1979 में आया था। और इसमें जो है पेज अगर आपसे पूछ दे तो तैंतीस इकसठ पेज थे और टेबल जो है 7 थी। आगे देखते हैं, अगला प्रश्न हमारा कह रहा है कि डीडीसी 20वें संस्करण के प्रकाशन में तालिका 1 का प्रतिनिधित्व करता है। तालिका 1 जो है किसका प्रतिनिधित्व करती है? तो स्टैंडर्ड सब डिवीजन है ना, ऑप्शन ए। अगला प्रश्न ये यहाँ पे मैंने जो है मेंशन कर दिया है। टी वन मानक उप विभाजन नोटेशन का उपयोग कभी भी अकेले नहीं किया जाता है, बल्कि अनुसूचियों में से किसी भी संख्या के साथ आवश्यकता अनुसार उपयोग किया जा सकता है। शेड्यूल से किसी संख्या को जोड़ते समय हमेशा पूर्ण संख्या के तीसरे और चौथे अंक के बीच एक दशमलव बिंदु डालें। ठीक है, दशमलव बिंदु जो है डालना जरूरी है। आगे देखते हैं, किस वर्गीकरण पद्धति में एसीआई के लिए प्राविधान उपलब्ध है? एसीआई की बात हो रही है, यानी कि पूर्ववर्ती समान एकल की यहाँ पे बात हो रही है, तो एसीआई का प्रयोग जो है सीसी में किया जाता है। आगे देखते हैं, अगला प्रश्न हमारा कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सी तालिका डीडीसी के 19वें संस्करण की अनुसूचियों के किसी भी अंक के साथ जब भी आवश्यक हो उपयोग की जा सकती है? तो तालिका 1 जो है उपयोग की जा सकती है, क्योंकि देखिए अभी हमने आपको यहाँ पे बताया ना, बल्कि अनुसूचियों में से किसी भी आवश्यकता अनुसार जो है उपयोग किया जा सकता है।
आगे देखते हैं, सॉरी क्वेश्चंस जो है, हाँ तालिका वन, यहाँ पे देखिए मैंने इसे भी मेंशन कर दिया है, इसे आप वीडियो को रोक के देख लीजिएगा। इम्पोर्टेंट्स में थोड़ा सा इसे ध्यान दीजिएगा कि टेबल वन जो है स्टैंडर्ड सब डिवीजन, यह सारणी स्वतंत्र रूप से उपयोग होने वाली सारणी है, अर्थात इसको प्रयोग करने के लिए किसी डायरेक्ट निर्देश की आवश्यकता नहीं होती है। इस सारणी के अंकनों को कभी भी अकेले प्रयुक्त नहीं किया जा सकता है। प्रत्येक अंकन डैश के साथ जो है दिए गए हैं। विशिष्ट विषय के साथ जोड़ने पर जो है डैश स्वयं ही समाप्त हो जाता है इसमें। अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न हमारा कह रहा है कि ड्यूवी दशमलव वर्गीकरण उन्नीसवां की तालिका तीन संबंधित है। तालिका तीन जो है संबंधित है, तो ये साहित्य उपविभाजन से है। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर है। आगे देखते हैं। अगला प्रश्न हमारा कह रहा है कि वर्ग संख्या two two W M ninety two में डब्लू क्या दर्शाता है? डब्लू जो है क्या दर्शाता है? तो बायोग्राफी को जो है दर्शाता है। आगे देखते हैं। अगला प्रश्न हमारा है कि मूलभूत पदार्थ का संयोगी प्रतीक क्या है? तो सेमीकोलन होता है, सेमीकोलन होता है मूलभूत पदार्थ का जो है, यानी कि मैटर की बात हो रही है। तो मैंने आपको बताया ही था कि पी के लिए कॉमा, एम के लिए सेमीकोलन, इस तरीके के। आगे देखते हैं। अगला प्रश्न हमारा कह रहा है कि कोलन वर्गीकरण छठा संस्करण का भाग दो संबंधित है। भाग दो है किससे संबंधित है? तो ये वर्गीकरण की अनुसूचियों से है। आगे के क्वेश्चन में आपसे इससे भी पूछेगा कि भाग तीन किससे रिलेटिव है, तो श्रेष्ठ ग्रंथों की अनुसूचियों से है। आगे चलिए, अभी देखिए, अभी बहुत सारे क्वेश्चंस जो है आएंगे। अगला प्रश्न हमारा है कि डीडीसी के प्रथम सारांश को डैश भी कहा जाता है।
तो दस मुख्य वर्ग के नाम से जो है जाना जाता है डीडीसी के प्रथम सारांश को। अगला देखते हैं। अगला हमारा है कि सीसी में मुख्य वर्ग ओ साहित्य का पक्ष सूत्र क्या है? तो P P two P three P four इस तरीके से है, ठीक है। यहाँ बी दे दिया है, यहाँ कोई मतलब ही नहीं रहता है, है ना। ये तो P M E S T है, तो ये होगा ऑप्शन सी। आगे देखते हैं। अगला प्रश्न हमारा कह रहा है कि सीसी में मेडिसिन यानी कि चिकित्सा को किस संकेत के द्वारा व्यक्त किया जाता है? तो जब तक आप कोलन की बुक नहीं लेंगे और प्रैक्टिकल नहीं करेंगे तब तक इसे समझना तो थोड़ा टफ है। यहाँ पे चिकित्सा की बात हो रही है, तो इसमें से जितने भी आंसर दिए गए हैं इनमें से इसका राइट आंसर जो है कोई नहीं होगा, कोई भी नहीं होगा, क्योंकि जे जो है वो एग्रीकल्चर से रिलेटिव है और जी जो है आपका जो है बायोलॉजी से रिलेटिव है। आगे देखते हैं। अगला प्रश्न हमारा कह रहा है कि द्विबिंदी वर्गीकरण छठा संस्करण में पूर्ववर्ती समान एकल पी संकेत करता है। पी जो है क्या संकेत करता है? तो कॉन्फ्रेंस पीरियोडिकल्स जो है करता है, यानी कि समान एकल ऐसी आइसोलेट जो कि किसी मुख्य वर्ग के साथ प्रयोग होने पर भी सब जगह एक ही अर्थ का बोध कराती हो। उन्नीस सौ सत्तावन में इसको समान एकल के नाम से जाना जाने लगा था। पहले इसको कॉमन सब डिवीजन नाम से जाना जाता था और यह जो है दो प्रकार की होती थी। आगे देखते हैं दोस्तों, वीडियोस को जो है यहीं पे रोक रहे हैं क्योंकि 30 मिनट का समय आपका समाप्त हो चुका है। मैं नहीं चाहता कि आप ज़्यादा बोरियत महसूस करें। तो पसंद आया तो चैनल को ज़रूर लाइक कीजिएगा, बाकी की इन्फॉर्मेशन आपको कल प्रोवाइड की जाएगी। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, ख्याल रखिए, धन्यवाद।